तो आज Sangeeta Cooking में क्या बनने जा रहा है वो मैं दिखाती हूँ, मिर्च भरवा। तो चलिए मैं बताती हूँ इसे हमें कैसे बनाना है। तो हमने एक गैस पे कढ़ाई रखा बिल्कुल लो फ्लेम पे और उसमें हमने वन बाउल बेसन डाला और बेसन को अब हमें बिल्कुल ड्राई रोस्ट करना है, इसमें हमें कोई तेल कुछ भी नहीं डालना। और जब और धीमी आंच पर इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है ताकि हमारा बेसन जले नहीं। तो देखिए हमारा बेसन अच्छे से भुन भी रहा है और इसके कलर भी चेंज हो रहे हैं। मैं सोची वीडियो में आ, बिना मतलब वीडियो को मैं बहुत लंबा नहीं करना चाह रही थी, इसलिए मैंने डायरेक्ट ही दिखा दिया। तो इसमें और कुछ डालना भी नहीं है। तो इसे हमें अच्छे से रोस्ट करना है। इसमें एक अलग सी खुशबू आने लगेगी और यह बिल थोड़ा कलर भी चेंज हो जाएगा। तो समझिए हमारा बेसन जो है वो अच्छे से भून गया है। तो हमने क्या करना है, बेसन को एक बाउल में निकाल लेना और गरम-गरम ही इसे चम्मच के सहायता से चलाना है ताकि इसमें जो भी छोटा मोटा लम्स हो वो भी बराबर हो जाए। तो देखिए हमारे बेसन में बिल्कुल लम्स नहीं। तो इसमें अब हम क्या-क्या डालेंगे, सबसे पहले हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून हींग। हींग थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है। और वन टेबल स्पून आमचूर पाउडर, स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर, और इसमें हम डाल देंगे वन हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून धनिया पाउडर। और इसे अब हमें अच्छे से मिलाना है। तो इसे हमें अच्छे से मिलाते हुए देखिए इसका मसाला हमें तैयार, भरावन तैयार करना है। ये मिर्ची भरवा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और आप चार पाँच दिन तक आराम से रख सकते हैं, कुछ भी नहीं होगा। और इसमें ढेर सारे हम धनिया का पत्ती डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और हमें अब कुछ भी नहीं डालना और इसे हमें अच्छे तरह से मिलाना है। चूँकि ये बहुत ही सूखा सूखा है तो इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा यानी चम्मच के सहायता से पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह हाथों से मिक्स मिलाएंगे, क्योंकि इसमें धनिया पत्ती पड़ा है और नमक भी पड़ा है तो ऑलरेडी थोड़ा बहुत पानी छोड़ेगा ही। तो एक बार में इसमें हमें ज़्यादा पानी डाल के गीला नहीं बनाना है, बस इसे स्मूथ करना है ताकि ये सब सारी सामग्री एक जगह मिल जाए। अगर हम चाहेंगे कि सूखा सूखा भर दे भरावन डालें तो हमें कढ़ाई में मिर्च डालते ही वो सारे भरावन बाहर निकल जाएंगे, इसलिए हमें थोड़े थोड़े ही पानी का यूज करना है और इसे अपने हाथों के सहायता से अच्छे से मिलाना है। तो देखिए ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया और अब हमें इसमें कुछ नहीं डालना। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये हमने ये हर ग्रीन हरी मिर्च ली और इसके अंदर हमने एक चीरा लगाया और इसके अंदर जो मिर्च हो बीज होते हैं उसे हमने नहीं निकाला, उसे हमने छोड़ दिया, क्योंकि वो बीज में कोई तीखा तो होता नहीं है और थोड़ी सी बीज होती है, तो उसे हमने नहीं निकाला। और कितने लोग क्या होते हैं, बीज को निकालते हैं और फिर इस भरावन में मिक्स करते हैं और फिर भरते हैं। आप वैसे भी कर सकते हो, पर हमने निकाला नहीं। तो देखिए हमने उंगली की सहायता से अच्छे से दबा दबा के इसे भर दिया और इस प्रकार हमने सारी मिर्ची को ऐसे ही भरावन तैयार किया। और क्या किए, इसमें हमने लगभग टू टेबल स्पून हमने मसाला को छोड़ा है, इसका हमें बाद में यूज़ करना है। तो अब चलिए, अब मैं आपको कढ़ाई की तरफ ले चलती हूँ। अब देखिए, कोई भी खाना आजकल लोग बहुत ज़्यादा तेल खाना नहीं चाहते, तो इसे हमें फ्राई नहीं करना, तलना नहीं है, बस इसे सॉफ्ट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कढ़ाई में बस टू टेबल स्पून से भी कम हमने तेल डाला और तेल जब हमारी अच्छे तरह गर्म हो जाए तो उसमें हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून जीरा और हाफ टेबल स्पून अजवाइन। इसमें अजवाइन डालने से इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी हो जाती है, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। क्योंकि हमने हींग पहले डाल लिया है तो आपकी इच्छा हो तो आप थोड़ी सी हींग भी डाल सकते हैं और जितना हो सकता है आप इसमें मिर्च को डालिए और अच्छे तरह से इसे हम देखिए हमने भरावन ऐसा डाला है कि आप देख लीजिए पूरा ही सॉफ्ट हो जाएगा हमारा भरा मिर्च तैयार भी हो जाएगा, पर इसके अंदर से भरावन बिल्कुल ही ना निकलेगा। तो देखिए हमने इसमें सारे मिर्च को शिफ्ट कर दिया। आपके कढ़ाई में जितना आटे आप एक बार में उतना ही डालना, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि इसे पलटना भी होता है। हमने ज़्यादा डाला और फिर कम को एक दो निकाल भी दिए। और इसे देखिए हमने हमें अच्छे तरह से फ्राई फ्राई क्या करना है, इसे सॉफ्ट ही करना है। तो इसे हम थोड़ी देर लो फ्लेम पे दो तीन बार ढक ढक के इसे हम उलट पलट करके पकाएंगे। तो ये इसके ऊपर का जलेगा भी नहीं और अब बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएगा। तो देखिए हमारी मिर्ची अच्छे से सिक रही है और इसमें हमें क्या करना है आगे मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए कितने अच्छी तरह से हमारा मिर्च जो है वो सिक रहा है। तो और अब क्या करना है, हमारा एक दो बार हमें इसे ढक ढक के अच्छी तरह से पकाना है। तो ये बिल्कुल ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब जो हमने मसाला बचा के रखा था उस मसाले को अब इसके ऊपर हमें चारों तरफ से डाल देना है। इससे क्या होगा, इसके ऊपर का जो पार्ट होता है वो भी बहुत ही tasty लगेगा। ऊपर से हम डाल देंगे और इसमें क्या करेंगे, इसके ऊपर से उसी बाउल में हमने थोड़ी सी पानी ली और हाथों के सहायता से इस पर हम छींटा मारेंगे। छींटा मारते हुए और फिर से इसे हम एक बार ढक देंगे और गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है, तेज़ नहीं करना है। तो देखिए हमारा मिर्ची भरवा बहुत ही अच्छे से सिक गया और मैं आपको एक मिर्च निकाल के भी दिखाती हूँ, ये कितना सॉफ्ट हो गया है। तो देखिए हमारा मिर्ची बिल्कुल ही तैयार है, खाने के लिए आप रेडी है। तो आप देखिए मैं एक मिर्च आपको दबा के दिखाती हूँ, ये किस तरीके से बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। आप कहीं से भी दबाएं ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो इस प्रकार आपको हमारी recipe कैसी लगती है प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ आप सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत लोग।